फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे पाइल्स की ट्रीटमेंट के बारे में। पाइल्स का मतलब होता है babasir. फ्रेंड्स, हम पहले जान लेते हैं पाइल्स क्या होता है और babasir क्या होता है। हमारे जो एनस होता है उसमें किसी प्रकार का चोट लग गया है, उस जगह से ब्लीडिंग हो रहा है और उस जगह पे घाव हो गया है, उसको कहा जाता है पाइल्स। यहाँ पे आप देख सकते हैं पाइल्स होने से कैसे होता है, इस फोटो में आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उस टाइम उस जगह पे मसल बाहर निकल जाता है, कट लगने के बाद घाव जो हो जाता है उसके बाद वहाँ से मसल बाहर निकलना शुरू हो जाता है, उसको कहा जाता है पाइल्स। ठीक है, पहले स्वेलिंग होता है, उसके बाद धीरे धीरे करके मसल बाहर निकलना शुरू होता है। तो फ्रेंड्स, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना इसी तरह के मेडिकल रिलेटेड जान, जानकारी पाने के लिए। चलिए अभी हम शुरू करते हैं। अभी हम जान लेते हैं इसका ट्रीटमेंट क्या होता है। ठीक है, कौन कौन सा मेडिसिन लेना पड़ता है, क्रीम यूज करना पड़ता है, इन सभी बातें अभी हम जानेंगे। तभी हम जान लेते हैं इसका नॉर्मल ट्रीटमेंट क्या होता है। एक एंटीबायोटिक मेडिसिन दिया जाता है और एक ब्लीडिंग के लिए दिया जाता है और एक सिरप दिया जाता है कॉन्स्टिपेशन को ठीक करने के लिए और एक ऑइंटमेंट क्रीम दिया जाता है एनस में लगाने के लिए। ठीक है, इन सभी बातें अभी हम जान लेते हैं कौन सा मेडिसिन दिया जाता है और कौन सा क्रीम दिया जाता है। फ्रेंड्स, इसमें जो एंटीबायोटिक दिया जाता है उसका नाम है ओफ्लोक्सासिन एंड ओनिडाजोल। ठीक है, इसका फेमस ब्रांड नेम है O2 tablet. यह टैबलेट दिया जाता है और ब्लीडिंग के लिए दिया जाता है ट्रानेक्सामिक एसिड टैबलेट। ठीक है, यह ब्लीडिंग के लिए दिया जाता है। इन दोनों टैबलेट को दिन में दो दो बार लेना होता है। ठीक है, एंटीबायोटिक को दिन में दो बार लेना होता है और ट्रानेक्सा को भी दिन में दो बार दिया जाता है खाना खाने के बाद। उसके बाद आता है सिरप, डुफालाक सिरप दिया जाता है। इसका कंपोजिशन है लैक्टुलोज। ठीक है, इस सिरप लैट्रिन को हमारा स्मूथ करता है, जो टाइट हो रहा होता है उसको ठीक करता है सिरप। उसके बाद हम लास्ट में जान लेते हैं उस क्रीम का नाम स्मूथ स्मूथ क्रीम। इस क्रीम का नाम है स्मूथ। इसको आप लैट्रिन जाने से पाँच मिनट पहले उस जगह पे लगा लेना है। उसके बाद आपको पेन नहीं होगा लैट्रिन जाते, लैट्रिन होने के टाइम। ठीक है, इसको आप दिन में तीन से चार बार लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और जो डुफालाक सिरप मैं बोला आपको, उसको आपको दिन में दो बार लेना है, सुबह शाम। ठीक है, नहीं तो आप रात में एक बार लेने से भी होगा।